नमस्कार, सिटी विजन में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय कुमार। Telangana सरकार से रिटायर्ड स्पेशल चीफ सेक्रेटरी और 84 बैच के पूर्व आईएएस अधिकारी अजय मिश्रा साहब आज विशेष मेहमान के तौर पर हमारे साथ उपस्थित हैं। फिलहाल अजय मिश्रा साहब renewable energy society of India में बतौर डायरेक्टर जनरल सेवाएं दे रहे हैं। इसके अलावा red cross society of India Telangana chapter में बतौर ऑनरेरी चेयरमैन ये कार्यरत हैं। इन्होंने सचिव या फिर प्रधान सचिव रहते हुए energy, transport, water supply, IT, home, higher education जैसे कई अहम विभागों में एकीकृत आंध्र प्रदेश या फिर Telangana में अपनी सेवाएं दी। इनसे सीधे मुखातिब होते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you
sir, फिलहाल अभी रेड क्रॉस में आप बतौर ऑनरेरी चेयरमैन अपनी सेवाएं दे रहे हैं। रेड क्रॉस का क्या कार्यक्षेत्र होता है और किस तरह की योजनाएं हैं खासकर Telangana को लेकर?
Vijay ji, red cross society की गतिविधियां अपने देश में पिछले सौ साल से चल रही हैं। 1920 में Indian red cross society act बना था, पारित हुआ था, और उसके बाद से पहले नेशनल लेवल पे, फिर स्टेट लेवल पे और अब कई डिस्ट्रिक्ट्स लेवल पे सोसाइटीज़ एक्टिव हैं। रेड क्रॉस का Telangana में सबसे मेन काम, मुख्य काम होता है ब्लड कलेक्ट करना, जो वॉलंटियर्स होते हैं उनसे, और उसको जहाँ पे ज़रूरत होती है वहाँ पे हम सप्लाई करते हैं। और ब्लड को स्टोर करने के प्रोटोकॉल्स होते हैं, एडवांस मशीन्स होती हैं, हम उन सब का उपयोग करते हैं। पिछले साल हमने इक्यावन हज़ार से ज़्यादा ब्लड यूनिट्स कलेक्ट किए थे और डिस्ट्रीब्यूट किए थे। ब्लड से रिलेटेड एक्टिविटी होती है थैलेसीमिया पेशेंट्स की। थैलेसीमिया एक बीमारी होती है जिसमें ऑलमोस्ट जन्म से बच्चों को ब्लड में डेफिशिएंसी होती है, जिसकी वजह से उनको depending upon the deficiency level दो से तीन हफ्ते में एक बार ब्लड ट्रांसफ्यूज़ करना पड़ता है। तो वो भी हम करते हैं। और क्योंकि जो ब्लड हमारे पास आता है उसको फिर कंपोनेंट्स में बदला जाता है, प्लेटलेट्स और रेड ब्लड सेल्स उस तरह से। और अभी हम करीब हज़ार बच्चों को पर हर महीने फ्री में ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं। और हम इनको फ्री में ब्लड ट्रांसफ्यूजन ही नहीं करते हैं, इनको जिस दिन वो आते हैं हमारे ब्लड ट्रांसफ्यूजन सेंटर्स में, वहाँ पे फ्री में लंच भी देते हैं उनके अटेंडेंट्स को, और जिनको ज़रूरत होती है उनको आने जाने का खर्चा भी देते हैं। और ये सब हम जो हमें डोनेशंस मिलते हैं जनता से उसके उससे करते हैं। उसके अलावा हम यहाँ पे ओल्ड एज होम्स कुछ चलाते हैं, तीन day day maternity and child care centres हैं सिकंदराबाद एरिया में। आ, एक कैंसर केयर सेंटर है, एक अल्जाइमर डे केयर सेंटर है हमारे पास, योगा सेंटर है और आयुर्वेदिक सेंटर है। और पिछले एक साल में हमने हेल्थ कैंप्स पे काफ़ी जोर दिया है और करीब चौदह डिस्ट्रिक्ट्स में Telangana में हम रेगुलरली हेल्थ कैंप्स करते हैं, जहाँ पे कि लोगों की बीमारियों का टेस्ट तो करते ही हैं, साथ में दवाइयाँ भी और कंसल्टेशन भी फ्री में प्रोवाइड करते हैं।
बिल्कुल।